नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं 8051 Microcontroller के बारे में। तो आप में से जितने भी Electronics मैकेनिक्स के सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, तो मैं उनसे कहना चाहूँगा कि आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इसमें जो आपकी ट्रेड थ्योरी हो उसमें एक चैप्टर है जिसका नाम है 8051 Microcontroller. तो इसी के बारे में जो है हम आज की इस वीडियो में पढ़ेंगे, पूरी डिटेल्स के साथ पढ़ेंगे, इसका आर्किटेक्चर भी पढ़ेंगे और आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, अच्छे से समझते रहिएगा और जो ना आए आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं मुझसे, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैंने आपको इजी से इजी वे में बताया है 8051 Microcontroller के बारे में। तो इस तरह की वीडियो आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगी 8051 Microcontroller के बारे में। मैंने आपको सरल और हिंदी भाषा में 8051 Microcontroller के बारे में बताया है, आप यूट्यूब पर चेक कर सकते हैं। 8051 Microcontroller से रिलेटेड ज़्यादातर इंग्लिश में वीडियोज़ हैं, जहां पर आपको इंग्लिश भाषा में समझाया जाता है डिटेल से। लेकिन मैंने आप सभी के लिए 8051 Microcontroller को हिंदी में समझाया है कि कैसे क्या यहाँ पर चीज़ें होती हैं, काम करती हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो चैनल है Electronics Mechanics Complete, यहाँ पर जो Electronics मैकेनिक्स के जितने भी स्टूडेंट हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आप ही की ट्रेड थ्योरी से रिलेटेड कोर्स की वीडियोस यहाँ पर बनाते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट ईयर का ऑलरेडी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं, बहुत सारे चैप्टर कंप्लीट कराए हुए हैं। इसके बाद सेकेंड ईयर का हम सभी लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं। सेकेंड ईयर में बहुत से चैप्टर हम लोगों ने पढ़ लिए हैं, तो वो आप वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं 8051 Microcontroller के बारे में। तो यहाँ से मैं आप सभी से बोलना चाहूँगा आप सभी लोग अब यहाँ से फुल फोकस होना चाहिए आपका इस वीडियो पर। आप पूरे ध्यान के साथ इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि आपको यहाँ पर समझना ही बहुत इम्पोर्टेंट है। जहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से कुछ डायग्राम है जो कि आपकी बुक में होगा। तो आप में से बहुत से लोगों ने जो है इस डायग्राम को देखा होगा और बहुत से लोग जो है इस डायग्राम को देख कर मतलब घबरा से जाते हैं कि भाई ये क्या है। तो आप लोगों को केवल करना क्या है कि इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान के साथ देखना है, आपको कहीं भी ध्यान इधर उधर भटकना नहीं चाहिए आपका, आपको फुल फोकस होना चाहिए इस वीडियो पर। तो दोस्तों यहाँ पर दो प्रकार के Microcontroller हैं इस चैप्टर में, एक है 8051 और इसी के बाद जो दूसरा वो है पीआईसी Microcontroller. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 8051 Microcontroller के बारे में। तो मैं आपको यहाँ पर ज़्यादा बोर नहीं करता हूँ, डायरेक्ट ही बात करते हैं अपने Topic की। तो 8051 Microcontroller को जानने से पहले हम सबसे पहले एक नॉर्मल Microcontroller के बारे में जान लेते हैं। तो Microcontroller एक इंटीग्रेटेड सर्किट मतलब कि आईसी या एक चिप है। अभी एक चिप के रूप में ही तो आता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक Microcontroller एक चिप के रूप में ही तो मिलता है हमें।
इसमें माइक्रो प्रोसेसर तथा memory, interfacing device, timer and counter होते हैं। मतलब कि इसके अंदर प्रोसेसर भी होगा, मेमोरी भी होगी, इंटरफेसिंग डिवाइस भी होगा, टाइमर और काउंटर भी होंगे। अब एग्जाम्पल के लिए हम अपनी बात करें मोबाइल्स की या कंप्यूटर्स की, तो कंप्यूटर्स में जो हम प्रोसेसर अलग लगाते हैं, रैम अलग लगाते हैं, हार्ड डिस्क अलग लगाते हैं, लेकिन ये Microcontroller एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें मेमोरी, माइक्रो प्रोसेसर वगैरह एक चिप के अंदर होता है। Microcontroller का प्रयोग रोबोटिक्स, एलईडी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले में और रिमोट कंट्रोल डिवाइस इंफॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो एक्चुअली इसका यूज जो है बहुत जगह किया जाता है, आगे हम बात करेंगे इसके बारे में। जो सबसे पहले Microcontroller था वो 1971 में बनाया गया था, 1971 में, जिसका नाम था टी एम एस वन थाउजेंड। याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि सबसे पहले Microcontroller किस सन में बनाया गया और कौन सा Microcontroller बना गया। तो आपको याद रखना है 1971 यानी 1971 और टी एम एस वन थाउजेंड। अब एक्चुअली 1971 में बंद हो गया था, लेकिन मार्केट में नहीं आया था, मतलब कि इसको हम लोगों ने यूज़ नहीं किया था। ये मार्केट में आया और इसको हम लोगों ने यूज में लिया 1974 में। तो ये भी यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि microcontroller T M S one thousand को मार्केट में या यूज में कब लिया गया, तो आपको याद रखना है 1974 में। इसके बाद और भी बहुत सारे Microcontroller बने, लेकिन, लेकिन 1980 में एक Microcontroller बनाया गया जो कि इंटेल कंपनी के द्वारा बनाया गया, जिसका नाम था 8051। तो इंटेल एक बहुत बड़ी कंपनी है, अगर आप में से बहुत से लोग इसके बारे में जानते ही होंगे, जो कि हमारे कंप्यूटर के प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर वगैरह वगैरह यहाँ पर बनाती है। तो ये एक 8 बिट का Microcontroller था। अब 8 बिट का मतलब है कि यह एक टाइम पर, मतलब एक टाइम पर केवल 8 बिट की मेमोरी पर ही काम कर सकता है, इसलिए जो है ये 8 बिट का Microcontroller था। अब यहाँ पर बिट 8 बिट का आप आपको थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये सिस्टम टाइप है 64 बिट, 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम। इसका मतलब है कि इस कंप्यूटर का प्रोसेसर एक टाइम पर 64 बिट की मेमोरी पर ही काम कर सकता है। इसके बाद हम बात करें ब्लॉक डायग्राम की, तो आप में से बहुत से लोगों ने जो है 8051 का इस प्रकार से ब्लॉक डायग्राम देखा होगा, लेकिन आसान भाषा में बोले तो ये 2.0 है।
मतलब कि ये दूसरा ब्लॉक डायग्राम है Microcontroller का, ये 2.2 इसको हम बोल सकते हैं। ये ब्लॉक डायग्राम या आर्किटेक्चर बहुत इजी है और ये जो है 2.2 है, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे अगली वीडियो में। पहले हम पढ़ते हैं इस आर्किटेक्चर के बारे में और इसको मैं आपको कम्प्लीटली बनाना बताने वाला हूँ कि आप किस प्रकार से इसको बना सकते हैं। बहुत ही इजी वे मैंने आपको बताया और आप इजीली सीख जाएंगे अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले एक नॉर्मल Microcontroller यहाँ पर बनाकर देख लेते हैं, मतलब कि एक नॉर्मल Microcontroller का इंटरनल डायग्राम। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है एक चिप में आता है, हमें पता है कि Microcontroller एक चिप में मिलता है, तो हमने ये इस प्रकार से जो है यहाँ पर चिप बना ली। इसके बाद हमें पता था कि इसमें होता था माइक्रो प्रोसेसर, जैसा कि हमने यहाँ पर एक माइक्रो प्रोसेसर लगा दिया। अब एक माइक्रो प्रोसेसर के अंदर क्या-क्या होता है, तो एक माइक्रो प्रोसेसर के अंदर ए एल यू यानी arithmetic and logic unit, control unit और रजिस्टर होते हैं। तो ये एक माइक्रो प्रोसेसर के अंदर होते हैं। इसके बाद मैंने बताया था इसके अंदर मेमोरी होती है, तो साथ ही में हमने लोगों ने मेमोरी अटैच कर दी। टाइमर्स एंड काउंटर्स भी होते हैं और इंटरफेसिंग डिवाइस भी होते हैं। तो कुछ इस प्रकार से जो है यहाँ पर एक नॉर्मल Microcontroller होता है। जैसा कि यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि इसमें micro processor, memory, interfacing device, timer और काउंटर होते हैं एक नॉर्मल Microcontroller में। तो यहाँ पर उसी प्रकार से micro processor, memory, interfacing device और टाइमर्स एंड कंट्रोल एक नॉर्मल Microcontroller में। अब बात करते हैं 8051 Microcontroller की आर्किटेक्चर या इंटरनल डायग्राम के बारे में। तो इसके अंदर भी बेसिकली माइक्रो प्रोसेसर होता है और मेमोरी भी होती है। अब यहाँ पर मेमोरी होती है दो प्रकार की, एक रैम होता है, RAM means random access memory, तो इसके बारे में आप सभी लोग जानते ही होंगे। इसके बाद है रोम, रीड ओनली मेमोरी। लेकिन अगर देखा जाए तो ज़्यादातर अब हम ई पी रोम का यूज़ करते हैं। ई पी रोम का मतलब है कि इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम, मतलब कि जो ई रोम थी नॉर्मल, तो इसमें जो है डेटा हम केवल एक बार ही राइट कर सकते थे, दोबारा राइट नहीं कर सकते थे, इसलिए ई पी रोम का यूज़ किया जाने लगा, इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम। मतलब इसमें हम इलेक्ट्रॉनिकली डेटा इरेज भी कर सकते थे और राइट भी कर सकते थे वो बार बार। इसके बाद 8051 Microcontroller में टाइमर होता है, काउंटर्स होता है, इंटरफेसिंग डिवाइस होता है, एक्यूमुलेटर होता है, रजिस्टर होता है और पी एस डब्ल्यू यानी प्रोग्राम स्टेटस वर्ड होते हैं। इसमें 8 बिट की डेटा बस तथा 16 बिट की एड्रेस बस होती है। अभी बस क्या है, तो बस को आप एग्जाम्पल के लिए एग्जाम्पल के लिए एक वायर समझ लीजिए कि एक वायर है जो कि डेटा को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है। तो 16 बिट की एड्रेस बस होती है और 8 बिट की डेटा बस होती है। इसका मतलब है 16 बिट की एड्रेस बस का मतलब कि एक टाइम पर 16 बिट का एड्रेस ले जा सकती है और 8 बिट की डेटा बस का मतलब कि एक टाइम पर 8 बिट का डेटा ले जा सकती है। इसमें एक्यूमुलेटर और रजिस्टर होते हैं, ये दोनों 8 बिट के होते हैं, मतलब कि 8 बिट की जो है इनमें हम मेमोरी स्टोर कर सकते हैं। इन सभी के बारे में हम जो है नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे बहुत ही डिटेल से। और जो एक्यूमुलेटर होता है उसको हम ए से लिखते हैं। जनरली आपको ए टाइप का दिखेगा तो आप समझ जाइएगा कि एक्यूमुलेटर है। और इसमें 16 बिट की DPTR and data pointer register और 16 बिट का प्रोग्राम काउंटर होता है। इसके बाद ये जितने भी पॉइंट्स मैंने यहाँ पर लिखे हैं इन पॉइंट्स का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही शॉर्ट में लिखा है कि 8051 Microcontroller के अंदर क्या क्या होता है। यहाँ पर 8 बिट रजिस्टर होता है, 8 बिट एक्यूमुलेटर होता है, 16 बिट का पीसी यानी प्रोग्राम काउंटर होता है, 16 बिट का DPTR यानी डेटा पॉइंटर रजिस्टर होता है, 8 बिट का स्टैक पॉइंटर होता है, 8 बिट का PSW यानी प्रोग्राम स्टेटस वर्ड होता है, 4 केबी की रोम होती है। केबी का मतलब है किलो बाइट्स और इंटरनल रोम। इंटरनल का मतलब है, एक्चुअली इंटरनल का मतलब है कि जितने भी यहाँ पर लिखे हुए हैं 16 के 16 यहाँ पर जितने भी यहाँ पर लिखे हुए हैं रजिस्टर वगैरह, तो ये इस चिप के अंदर हैं, याद रखिएगा। इनमें से कोई भी जो है कोई भी बाहर नहीं है, ये सारी की सारी चीजें इस 8051 Microcontroller के इस चिप के अंदर है, ठीक है। इसके बाद 128 बाइट की रैम है, रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसके बाद 4 8 बिट पोर्ट्स होते हैं, मतलब कि 4 पोर्ट्स होते हैं और हर एक पोर्ट के बाद 8 पिन्स होती है। तो 4 पोर्ट्स हो गए और 8 पिन्स है, तो 8 चौके 32 यानी 32 इनपुट आउटपुट पिन्स यहाँ पर हो गई। 16 बिट का इसमें टाइमर एंड काउंटर होता है, इसमें एक क्रिस्टल ऑसिलेटर होता है एंड क्लॉक सर्किट। इसके बाद टीकॉन यानी timer counter control, T mode timer counter mode control, S con serial control, P con power control, IP interrupt priority control, IE interrupt enable control. इसको हम अनेबल कंट्रोल भी पढ़ सकते हैं अगर आप इंटरप्ट नहीं पढ़ना चाहते। इसके बाद एस बी यू एफ यानी सीरियल डेटा बफर। तो इन सभी का जो है आप सभी लोग एक बार स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले लीजिए ताकि आप इसको भूले ना। अब हम बनाते हैं अपने 8051 Microcontroller का आर्किटेक्चर। तो इस प्रकार से जो हम लोगों ने एक खाली यहाँ पर पीस ले लिया है, ड्राइंग शीट ले ली। उस पर हमें सबसे पहले करना क्या है, एक डेटा बस बनानी है नीचे।
अगर आप चित्र को नीचे से बनाना स्टार्ट करेंगे तो आप इसको बिना किसी कन्फ्यूजन के बना सकते हैं। अगर आप ऊपर से बनाना चाहें तो वो आप पर डिपेंड है, लेकिन मैंने जो यहाँ पर सीखा हुआ है बनाना वो नीचे से ही सीखा है। तो यहाँ पर एक 16 बिट की डेटा बस आ गई। सबसे पहले हमें लगाना अपने पोर्ट वन लैच। यहाँ पर पता है चार पोर्ट्स होते हैं, तो यहाँ पर पोर्ट वन लैच, यहाँ पर जो डेटा बस से जुड़ा होगा वो होगा लैच, साथ ही में होगा पोर्ट वन ड्राइवर। तो ये पोर्ट वन ड्राइवर और पोर्ट वन लैच है। ध्यान दीजिए जितने भी पोर्ट होंगे तो उनका एक ड्राइवर होगा और एक लैच होगा। तो ये पोर्ट वन लैच हो गई जो कि डायरेक्टली कनेक्टेड है डेटा बस से, और ये पोर्ट वन ड्राइवर हो गया। इसी प्रकार पोर्ट थ्री लैच हो गया और पोर्ट थ्री ड्राइवर हो गया, लेकिन इसमें पोर्ट थ्री ड्राइवर है वो डायरेक्टली कनेक्टेड है डेटा बस से। अब आप बोलेंगे यहाँ पर पोर्ट वन और पोर्ट थ्री नाम क्यों दिया, तो क्योंकि हमें पता है चार पोर्ट्स होते हैं, तो यहाँ पर पोर्ट जीरो आएगा, यहाँ पर पोर्ट्स वन आएगा, पोर्ट टू आएगा और पोर्ट थ्री, इसलिए हमने जो है यहाँ पर पोर्ट वन और थ्री बनाया है। इसके बाद इस डेटा बस के ऊपर, इसी के ऊपर जो है एक हम जो है ब्लॉक बनाएंगे जो कि होगा interrupt serial ports and timer block, जो कि डायरेक्टली कनेक्टेड होगा इस डेटा बस से। इसी के बाद हम इस साइड को आएंगे तो यहाँ पर एक इंस्ट्रक्शन रजिस्टर लगाएंगे, ये भी डायरेक्टली कनेक्टेड होगा डेटा बस से। इसी के बाद टाइमिंग एंड कंट्रोल सर्किट जो है वो हम इसी इंस्ट्रक्शन रजिस्टर से यहाँ पर जोड़ देंगे। इसी के बाद इसमें जो है चार पिंस होती हैं, दो बाहर की ओर निकलेंगे, दो अंदर की ओर होंगे। जो बाहर की ओर निकलेंगे वो होंगे P S E N bar, A L E bar, और जो अंदर की ओर होगी वो होगी ई ए बार और R S T. R S T का मतलब रीसेट। इसके बाद जो है इतना बनाने के बाद इसके नीचे जो है हमें एक ऑसिलेटर जोड़ देना है। ऑसिलेटर हमें पता है एक क्रिस्टल ऑसिलेटर होता है, जो कि मैंने आपको शुरुआत में बताया है, इसमें एक क्रिस्टल ऑसिलेटर भी होता है। तो ये ऑसिलेटर जोड़ दिया हमने। इसी के साथ जो है हमें दो कैपेसिटर जोड़ना है इसके नीचे, और इन दोनों के बीचों बीच जो है हमें एक क्रिस्टल जोड़ देना है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर बनाना है। एक बार फिर मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि ये हमारा ऑसिलेटर हो गया। फिर यहाँ पर हमें दो, दो कैपेसिटर यहाँ पर जोड़ देने हैं। इसके बाद इन दोनों कैपेसिटरों के बीच में एक क्रिस्टल लगा देना है। कुछ इस प्रकार से जो आप यहाँ पर ऑसिलेटर कनेक्टेड कर देंगे। इसके बाद अब हम इस साइड को चलते हैं, तो इस साइड पर जो है एक ब्लॉक आएगा जो कि होगा D P T R. D P T R means data pointer register. तो यहाँ पर जो हमने डेटा पॉइंटर रजिस्टर भी जोड़ दिया। अब हम चलते हैं ऊपर की साइड, तो हमें पता है पोर्ट्स चार होते हैं, तो हम लोगों ने दो पोर्ट्स और उनकी लैच तो बना दी। अब हम ऊपर भी चलते हैं तो पोर्ट बाकी बचे पोर्ट भी यहाँ पर बनाते हैं। तो सबसे पहले आ गया हमारा पोर्ट जीरो। यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया था जो लैच होगी वो अंदर की साइड होगी, तो यहाँ पर अंदर की साइड लैच है और बाहर की साइड हमारा ड्राइवर है, और इसका नाम है port zero, port zero driver, port zero latch.
और इसी के साथ साथ port two driver, port two latch. तो हम लोगों ने दो पोर्ट्स ऊपर के बना दिए, दो पोर्ट्स नीचे के बना दिए, यानी टोटल चार पोर्ट्स हमारे हो गए। और ये भी डायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं एक डेटा बस से इसी की तरह, ठीक है। और ये डेटा बस आगे यहाँ तक इससे कनेक्टेड होती है। इसके बाद अब जो है ये डेटा बस बनाने के बाद इसके अंदर को हम यहाँ पर चलते हैं। इसके बाद यहाँ पर आता है अंदर की साइड इसी ब्लॉक के ऊपर स्टैक पॉइंटर। अब स्टैक पॉइंटर का काम क्या होता है, स्टैक से रिलेटेड जितने भी ऑपरेशन होते हैं उसमें इसका यूज किया जाता है। अब एक्चुअली यहाँ पर जितने भी यहाँ पर मैं पार्ट्स यहाँ पर बनाने वाला हूँ उन सभी के बारे में बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो इस ब्लॉक के ऊपर जो हम लोगों ने स्टैक पॉइंटर लगा दिया। इसके बाद इसी के ऊपर जो है हम लगाएंगे रोम। अब रोम नहीं, ईपी रोम लगाएंगे, मतलब इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम, क्योंकि इसमें जो हम डेटा डिलीट भी कर सकते हैं और राइट भी कर सकते हैं, वो भी बार बार। और ये ईपी रोम है, ये भी डायरेक्टली डेटा बस से कनेक्टेड होगी। और इसी के जस्ट इस साइड को जो हम यहाँ पर रैम लगाएंगे, क्योंकि रोम तो हमने लगा दिया, अब बारी हमारे रैम की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों ने रैम भी यहाँ पर लगा दिया, जो कि डायरेक्टली कनेक्टेड है। इसी के साथ हमें एक और चीज़ यहाँ पर लगानी पड़ती है, जो कि है रैम एड्रेसिंग रजिस्टर। तो ये रैम से भी कनेक्टेड होता है और इस डेटा बस से भी यहाँ पर कनेक्टेड होता है। इसी के बाद इसी के नीचे जो है हमें ए सी सी लगा देना है, मतलब कि रैम के जस्ट नीचे ये भी डायरेक्टली कनेक्टेड होगा डेटा बस से। ए सी सी मीन्स एक्यूमुलेटर। यहाँ पर मैंने बताया था एक एक्यूमुलेटर होता है, एक रजिस्टर होता है। तो ये एक्यूमुलेटर तो हम लोगों ने यहाँ पर जोड़ दिया। इसी के साथ हम अपना एक रजिस्टर जोड़ देंगे जो कि बी रजिस्टर होता है। ये भी डायरेक्टली कनेक्टेड होगा डेटा बस से। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था शुरुआत में, एक एक्यूमुलेटर होता है, एक इसमें रजिस्टर होता है। तो जो रजिस्टर होता है उसको हम बी रजिस्टर बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद जो यहाँ पर दो रजिस्टर और आएंगे इंटरनली। सबसे पहले आएगा टेम्परेरी रजिस्टर टू जो कि कनेक्टेड होगा डेटा बस से। इसी के बाद आएगा टेम्परेरी रजिस्टर वन, ये भी जो है डेटा बस से डायरेक्टली कनेक्टेड यहाँ पर होगा। अब ये दोनों टेम्परेरी रजिस्टर बनाने के बाद इन दोनों के बीच में आ जाएगा हमारा ए एल यू। अभी आप लोग यहाँ पर एक बात याद रखिएगा, जो हमारे टेम्परेरी रजिस्टर टू है वो हमारे एक्यूमुलेटर से भी यहाँ पर जुड़ा हुआ होगा, ठीक है। इसके बाद दोनों टेम्परेरी रजिस्टर के बीच में हम लोगों ने ए एल यू लगा दिया। अब ये भी जो है यहाँ पर डायरेक्टली कनेक्टेड होगा हमारे डेटा बस से। अब इसके और डेटा बस के बीच में जो है एक चीज़ और यहाँ पर आएगी जो कि होगा पी एस डब्ल्यू यानी प्रोग्राम स्टेटस वर्ड, जो कि डेटा बस से भी डायरेक्टली कनेक्टेड होगा और ए एल यू से भी कनेक्टेड यहाँ पर होगा। इसके बाद ये हमारा अंदर का सारा कुछ यहाँ पर कंप्लीट हो गया, ऊपर का हो गया। अब हमें साइड का बचा तो अब चलते हैं साइड पर। तो इसके बाद डी पी टी आर के ऊपर चार ब्लॉक्स और आएंगे। इनमें से पहला होगा प्रोग्राम काउंटर, इसी के बाद जो है एक और आएगा पी सी इंटरमीटर, इसके बाद बफर, इसके बाद प्रोग्राम एड्रेसिंग रजिस्टर।
ये पांच ब्लॉक हो गए इस साइड के और ये पांचों के पांच जो है एक डेटा बस से कनेक्टेड होते हैं डायरेक्टली, देख सकते हैं आप कुछ इस प्रकार से। अब इसके बाद ये सारे के सारे ब्लॉक हैं ये डेटा बस से कनेक्टेड हो गए। इसके बाद जो हमारा प्रोग्राम एड्रेसिंग रजिस्टर है वो कनेक्टेड होगा हमारे पोर्ट जीरो और पोर्ट टू से एक डेटा बस के थ्रू। ये डेटा बस है ये पोर्ट टू में कॉमन है, मतलब कि ये पोर्ट जीरो से भी कनेक्टेड है और पोर्ट टू से भी यहाँ पर कनेक्टेड है और साथ में ये प्रोग्राम एड्रेसिंग रजिस्टर से कनेक्टेड है। इसके बाद ये कनेक्टेड होती है रोम से, मतलब कि यहाँ से रोम में भी ये कनेक्टेड यहाँ पर होती है कुछ इस प्रकार से। तो ये सारे ब्लॉक जो है हम लोगों ने अरेंज कर दिए। हमारा 8051 Microcontroller का आर्किटेक्चर है या इंटरनल ब्लॉक डायग्राम है वो यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अब हमें पता है कि ये एक चिप के रूप में मिलता है, तो हम जो एक डॉट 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 चारों तरफ से चिप की फॉर्म में यहाँ पर बना देते हैं इसको। तो देख सकते हैं ये एक चिप की फॉर्म में यहाँ पर हो गया। अब पिंस के बारे में भी अभी आपको बताता हूँ। यहाँ पर टोटल फोर्टी पिंस होती हैं, तो चार पिंस हमारी ये हो गई। इसके साथ साथ यहाँ पर दो पावर सप्लाई की पिन हो गई, तो यहाँ पर एक प्लस वीसीसी और एक माइनस यानी ग्राउंड वाली। अब बात करें पोर्ट्स की, तो हर एक पोर्ट्स के बाद जो है एट पिन्स होती हैं, जैसा कि मैंने बताया एट बिट पोर्ट्स, तो हर एक पोर्ट्स के बाद एट पिन होगी। तो जो पोर्ट जीरो होगा उसके जो पिनों की संख्या होगी वो होगी पी जीरो से लेकर पी जीरो पॉइंट सेवन तक। इसी प्रकार से जो पोर्ट वन होगा उसमें पी वन से लेकर पी वन पॉइंट सेवन तक होगी एट पिन्स। पोर्ट थ्री में भी पी थ्री पॉइंट जीरो से लेकर थ्री पॉइंट सेवन तक होगी। पोर्ट टू में भी पी टू पॉइंट जीरो से टू पॉइंट सेवन तक होगी। तो ये चारों पोर्ट्स के बत्तीस पिन, दो ए पिन्स हो गई तो यहाँ पर थर्टी फोर हो गए। इसके बाद फोर हमारी ए पिन हो गई तो यहाँ पर थर्टी एट हो गए। अब बचे हमारे दो पिन, ये दो पिन हो गई हमारी क्रिस्टल ऑसिलेटर की, जिसको हम एक्सटेल टू और एक्सटेल वन के नाम से लिखते हैं। तो टोटल यहाँ पर चालीस पिन हो गई। तो ये था बेसिकली 8051 Microcontroller का इंटरनल आर्किटेक्चर या ब्लॉक डायग्राम। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया हो। अगर आपको कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम आई है, कोई भी पॉइंट आपको समझ में नहीं आया है, तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा ताकि मैं आपको रिप्लाई कर सकूं। क्योंकि जब तक आप कमेंट सेक्शन में नहीं बताएंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा कि आपको यहाँ पर कुछ समझ में नहीं आया है। तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप ये प्रेजेंटेशन चाहते हैं, मतलब कि ये जो प्रेजेंटेशन, मतलब कि मैंने ये सारा कुछ बनाया है, ये पावर पॉइंट में बनाया है, तो अगर ये आपके मोबाइल में भी यहाँ पर चल जाएगा और आपके कंप्यूटर्स है आपके पास तो कंप्यूटर्स में भी यहाँ पर चल जाएगा। तो अगर आप ये प्रेजेंटेशन चाहते हैं तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर एक व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, तो उस व्हाट्सएप नंबर पर आपको मैसेज करना है 8051 Microcontroller प्रेजेंटेशन।
ये आप उस नंबर पर मैसेज कर देंगे तो मैं आपको ये प्रेजेंटेशन वहाँ पर सेंड कर दूंगा। और इसी प्रकार से अभी ये चैप्टर ख़त्म नहीं हुआ, इसके बाद भी इसका पिन अरेंजमेंट बताऊंगा, पीआईसी Microcontroller बताऊंगा और भी आगे बहुत कुछ इंटरेस्टिंग है इस चैप्टर में। इसको मैं आपको बहुत ईजी वे में यहाँ पर बताने की कोशिश करता हूँ। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सभी लोग प्लीज़ लाइक करते जाइएगा, क्योंकि आप लोग लाइक करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं कुछ इसी प्रकार से आप सभी लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करते जाइएगा और शेयर कर दीजिएगा हर जगह, खास तौर पर उन भाई लोगों के लिए जो हम ही जैसे हैं, जो कि पढ़ रहे हैं Electronics में। और जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी वीडियो में।